Hello friends, Rainaa's creativity channel में आपका स्वागत है। और इस टाइम होली का सीज़न चल रहा है तो नए तरह तरह के पकवान बन रहे हैं। तो मैंने भी ये दो तरह की मठरियाँ बनाई हैं। तो आप इस वीडियो को टिल एंड तक देखिएगा। अगर आप मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लास्ट में लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। इसके लिए मैंने एक किलो मैदा ली है और इसमें अजवाइन डालूँगी मैं और अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक डालूँगी। और इसमें जाएगा ढाई सौ ग्राम देसी घी जाएगा इसमें। आप चाहें तो डालडा घी का भी मोइन लगा सकते हैं, बट घी का लगाइएगा मोइन, उसका ज़्यादा ही खस्ता और बढ़िया बनती है। तो मैंने ये जमा हुआ घी लिया है, मेल्ट करके नहीं लिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम, बिल्कुल बढ़िया करके इसमें सारा मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जमा हुआ घी होता है या ठंडा होता है तो बहुत अच्छी खस्ता मठरियाँ बनती हैं। तो इसलिए मैंने जमा हुआ घी लिया। देखिए मुट्ठी बांध के दिखा रही हूँ मैं आपको, बंध रही है इसकी मुट्ठी। तो ये समझ it's, it's mean कि हमारा मोइन बिल्कुल परफेक्ट लगा हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसको पानी डाल के गूँथ लेते हैं। तो मैंने पानी भी बिल्कुल नॉर्मल लिया है, गर्म नहीं लिया है। तो मैं इसको सॉफ्ट आटा, सॉफ्ट नहीं सॉरी, का सख्त आटा लगाना है इसका, सॉफ्ट नहीं लगाना है। अगर आप सॉफ्ट लगाएंगे तो आपकी मट्ठी खस्ता नहीं होंगी, कड़क हो जाएंगी। तो इस बात का ध्यान रखिए, आटा हमें बिल्कुल कड़क लगाना है, सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं लगाना। पूरी से भी कड़क लगाते हैं हम जब भी कोई खस्ता चीज़ बनाते हैं, नहीं तो वो सॉफ्ट पड़ जाती है। बट खस्ता कचौड़ी बनाते हैं तो हम सॉफ्ट लगाते हैं, क्योंकि हमें उसमें फीलिंग करनी होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम पूरा ये आटा लगा के सेट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा आटा गूँथ के तैयार हो जाएगा और इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे हम, दस पंद्रह मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा आटा लग के तैयार है लगभग। तो आप भी इस तरीके का ध्यान रखिए छोटी छोटी बातों की, तो आपकी मठियाँ और वगैरह भी बहुत खस्ता बनेंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आटा भी हमारा लग के हो गया तैयार। अब हम इसे दस पंद्रह मिनट के लिए उठा के रख देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मठरी, अब हमारा आटा हो गया तैयार दस पंद्रह मिनट के बाद। तो अब इसकी हम मठरियाँ बना लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी हम लोइयाँ कट कर लेंगे लंबा लंबा करके। तो इसकी हम फटाफट से अब लोइयाँ कट कर लेंगे। जितनी बड़ी आपको मठरी चाहिए उस हिसाब से आप कट कर लीजिएगा। मुझे ज़्यादा बड़ी पसंद नहीं है तो मैंने छोटी बनाई है। फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने लंबी लोई कर लेनी है, पतली कर लेनी है। और इसमें शेप का कोई वो नहीं है, क्योंकि जो मठरियाँ बनाती है ना वो अनशेप होती है तो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। बिल्कुल गोल गोल शेप में फिर वो मठरी नहीं लगती है। तो इनको अनशेप ही रहने दीजिए। थोड़ी सी साइड से कटी फटी होती है ना तो वो ज़्यादा क्यूट लगती है मठरियाँ। तो मैंने छोटी छोटी लोइयाँ कट कर दी हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम फटाफट से लोइयाँ कट कर देंगे।
अब इसकी भी कट कर लेंगे हम। और अब हम बनाएँगे मठरी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये भी हमारी लोइयाँ अब कट हो चुकी हैं। हम बनाने जा रहे हैं आज काली मिर्च की। तो ये मैंने थोड़ी सी काली मिर्च दरदरी कूट ली है मोम दस्ते में। साबुत लगाने पे थोड़ा सा निकल जाती है, तो इस तरह से मैंने दरदरी कूट ली है। मुझे बहुत अच्छा फ्लेवर लगता है, अगर आपको पसंद आए तो आप ज़रूर लगाइएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा। बट मुझे काली मिर्च का फ्लेवर मठरी के साथ बहुत ही अमेजिंग लगता है, तो इसलिए मैं लगाती हूँ, मुझे बहुत पर्सनली पसंद है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम मठरी लगा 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 के काली मिर्च और इसको बेल के रख लेंगे इकट्ठी। तो हम पहले बेल के रख लेंगे इकट्ठी, फिर हम सेकने का प्रोसेस करेंगे। दोनों तरीके की मठरियाँ हम बेल के रख लेंगे। तो मोयन दोनों में सेम लगेगा। मैंने एक ही बैटर तैयार किया है दोनों के लिए, अलग-अलग नहीं करा है। इसी तरीके से इसका डो लगाया है सेम। तो हाफ हम ये बनाएंगे और हाफ वो बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये गूँथ के तैयार हो गई। हम इसमें फोक से हल्का सा कट लगा लेते हैं, छेद कर लेते हैं, जिससे कि हमारी मठरियाँ फूले नहीं, क्योंकि मठरियाँ फूली हुई अच्छी नहीं लगती हैं, इसलिए मैंने इनमें कट्स लगा लिए हैं। फोक से आप भी लगा सकते हैं। और एक ट्रिक मैं आपको और देती हूँ, आप चाहें तो इसको ना कद्दूकस के ऊपर बेलिए, तो आपको एक कट्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक बारी में ही बेल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप वो भी ट्राई कर सकते हो। तो ये तैयार हो चुकी है। अब हम दूसरे तरीके की मठरियाँ भी बना के रख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये अब मैं इसकी भी लोइयाँ कट कर लूँगी। इसको हमें गोल बेलना है, तो आप जिस साइज़ की आप मठरी चाहें तिकोनी वाली, उस साइज़ की बना सकते हैं। तो मैंने ये ज़्यादा बड़ी नहीं बनाई है, छोटी-छोटी ही बनाई है लोइयाँ, आप देख सकते हो। तो इसी तरीके से मैं इनकी भी लोइयाँ कट कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम इसकी भी पतली करके लोइयाँ कट कर लेंगे सारी, और हम इसको गोल गोल अब बेलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, किस तरह से हमें बेलना है। तो इस तरीके से हम इसको गोल शेप में बेल लेंगे। ये थोड़ी मेरी टेढ़ी मेढ़ी हो गई थी, तो मैं इतना वो नहीं करती हूँ, मठरियाँ ना थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी अच्छी लगती है। तो इस तरीके से हमें तीन फोल्ड करने हैं। इसमें गोल काली मिर्च लगानी है, इसमें कूटनी नहीं है, इसमें पूरी गोल ही लगानी है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें इसे बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मोड़ेंगे, एक फोल्ड, दो फोल्ड, तो ये ट्रिपल फोल्ड करके हमें इस तरीके से काली मिर्च अच्छे से प्रेस कर देनी है, जिससे कि हमारे तीनों जॉइंट भी दब जाएं और सुंदर भी लगती है और फ्लेवर भी आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप चाहें तो लौंग लगा सकते हैं, बट लौंग का फ्लेवर इसके साथ जाता नहीं है, तो आप काली मिर्च ही लगाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने फटाफट सारी बना लेनी है। और अब जब हमारी सारी बनके तैयार हो जाएंगी उस टाइम फिर हम फ्राई करेंगे इनको। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने बना के रख लेनी है सारी। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम इनको सारी बना के रख लेंगे फटाफट से।
और फ्रेंड्स प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तभी सब्सक्राइब का बटन दबाएँ, बार बार नहीं दबाएँ। तो चलिए बातों बातों में हमारा ऑयल भी ये गर्म हो चुका है और इसमें अपनी मठरियाँ डालेंगे। तो पहले हम राउंड वाली मठरियाँ डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये ऑयल मेरा ज़्यादा हॉट हो गया था तो मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है, क्योंकि ज़्यादा हॉट में नहीं डालना चाहिए, बिल्कुल सिम गैस सिम गैस पे ही हमें सेकना है, नहीं तो ये ऊपर से सिक जाएंगी, अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो बिल्कुल स्लो फ्लेम करके बिल्कुल धीमी धीमी आंच पे सेकना है, इस बात का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स ये इस तरह से धीमी धीमी आंच में हमें डालना है। तो इसमें अभी हम और डाल देंगे, काफ़ी सारी डलती हैं कढ़ाई पर आराम से, काफ़ी सारा आ जाता है इसके अंदर। इस तरीके से हम इसमें सारी अपनी मठरियाँ डाल देंगे। गैस काफ़ी तेज़ हो गई है तो मैं इसमें फटाफट से और भी डाल दूँगी, जिससे कि इसका टेम्परेचर लो हो जाए, बहुत ज़्यादा ओवर कुक हो जाएंगी नहीं तो। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम इसमें सारी मठरियाँ जितनी एब्जॉर्ब हो जाए उतनी डालेंगे हम। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने इसमें डाल दिए। अब हम इसमें करेंगे इसको फ्राई धीमी धीमी आंच पे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से इसे छेड़ना नहीं है बिल्कुल भी, इसी तरीके से छोड़ देंगे हम इसमें। जब बिल्कुल सिक जाएंगी हल्की सी एक तरह से तभी हम इसे पलटेंगे, नहीं तो टूट जाएंगी ये। बहुत काफ़ी खस्ता भी है। तो इन्हें मैं ज़्यादा डार्क नहीं करूँगी क्योंकि मुझे ज़्यादा डार्क नहीं पसंद है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा इन्हें लाइट ही रखती हूँ। मुझे ज़्यादा डार्क नहीं पसंद है, पता नहीं क्यों। ज़्यादा सिक जाते हैं ना तो फिर वो मठरी जैसा फ्लेवर नहीं आता है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा इनको लाइट कलर में रखती हूँ। आप चाहें तो इसे आप डार्क कर सकते हैं, बट ये वीडियो में काफ़ी डार्क लग रही है। ये हमारी राउंड वाली सिक्के तैयार हो गई, कितनी टेम्पटिंग लग रही है, मस्त बिल्कुल, और खस्ता है और बहुत ही फ्लेवर भी बहुत अमेजिंग है। तो चलिए हम दूसरी वाली भी फ्राई कर लेते हैं। तो ये हमने तिकोनी वाली भी डाल दी है, थोड़ी थोड़ी करके हम इस ये भी डाल देंगे इसमें। तो देखिए फ्रेंड इसी तरीके से हमने ये सारी इसमें डाल देनी है थोड़ी थोड़ी। अब मेरी हाँ इसकी टेम्परेचर बिल्कुल सही है ऑयल का इस टाइम, वो राउंड वाले में काफ़ी तेज़ हो गया था। तो देख रहे हैं ना आप इस टाइम कितनी धीरे धीरे सिमर हो रहा है, तो बिल्कुल परफेक्ट है, एग्जैक्ट यही आपको टेम्परेचर रखना है इसका। इसी तरीके से हमें इसका टेम्परेचर रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने इसमें धीरे धीरे करके सारी अपनी डाल दी हैं जितनी इसमें एब्जॉर्ब हुई। अब ये सीख रही हैं सिमर आँच पर, तो अभी इनको हम ज़्यादा नहीं छेड़ेंगे क्योंकि काफ़ी नाजुक हैं इस टाइम। थोड़ी सी अब हम थोड़ी सीख गई, अब हम पलटेंगे इन्हें धीमी धीमी आंच पे। अब थोड़ा थोड़ा इनको हम हिलाना डुलाना चालू करेंगे, नहीं तो ये टूट जाती हैं, काफ़ी सॉफ्ट होती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमें धीमी धीमी आंच में इन्हें सेक लेना है पलट के।
कुछ कुछ हल्की हल्की गोल्डन होने लग गई हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे हम धीमे धीमे आंच में इस तरीके से सेक लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी हद तक सेक गई हैं। थोड़ा और सेकना है इन्हें, क्योंकि मैटर करता है कि अंदर तक कच्ची ना रहें, तो इसलिए हमें इन्हें स्लो फ्लेम पे सेकना पड़ता है, नहीं तो ये अदरवाइज़ ये कच्ची रह जाएंगी तो अच्छी नहीं लगेंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी सिक्के तैयार हो चुकी है। हम इन्हें छलनी में निकाल लेते हैं। थोड़ा सा स्ट्रेनर में निकालने से पहला ऑयल निकल जाता है, फिर हम इसे प्लेट में डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारी ये भी मठरियाँ सिक्के तैयार हो चुकी हैं। मस्त टेम्पटिंग लग रही है ना, बिल्कुल कितनी खूबसूरत, मनमोहक, देखते ही आ जाता है मुंह में पानी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करा करें और लाइक्स करा करें, कमेंट्स करा करें। और आप और तरह की वीडियो चाहते हैं तो वीडियो में कमेंट सेक्शन में जाएं और कमेंट करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो अपना रिव्यू ज़रूर मेरे साथ शेयर करें कि आपको कैसी लगी है, अपने घर में ट्राई करी या नहीं करी, तो आप ज़रूर मेरे साथ कमेंट सेक्शन में अपने रिव्यू ज़रूर शेयर करें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी चिक्के तैयार हो गई, इसका ऑयल भी अब निकल चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स की प्लेटिंग, तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनकी प्लेटिंग कर दी है। ये मेरा बेटा हाथ दिखा रहा है, उसके हाथों में कलर लगा हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरीके से हमारी कितनी खूबसूरत लग रही है ना मठरियाँ, ये तिकोनी मठरियाँ। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे channel पर नए हैं तभी सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बार बार सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाएं। Thanks for watching.